अटारी दार बना हुआ कच्चा मकान गिरने से देड़ वर्ष के बच्चे की हुई मौत वा मा गंभीर रूप से हुई घायल कालिंजर थानक शेत्र के गुढ़ा कला गाउं में गुरुवार की शाम करीब आट बजे अटार अनुमा बना मकान अचानक भरभरा कर गिर गया ज बचाव करते हुए मलबे में दबे महिला वा बच्चे को निकाला तब तक शिवम देड़ वर्ष की घटना स्थल पर ही मौत हो चुकी थी और माग्यानवती पतनी धीरेंद्र गंभीर रूप से घायल हो गई जिसे इलाज के लिए नजदी की अस्पताल में भेजा गया है बचान के मलबे में दबकर घर के अंदर सो रहे शिवम की मौत हो गई और माग्यानवती पतनी धीरेंद्र वर्मा गंभीर रूप से घायल हो गई घटना की जानकारी के बाद मौके पर पहुँचे तहसीलदार वकोतवाल ने घटना स्थल पर पहुँच कर देखा वजाच क बच्छे के साथ में अअरवी हम खरना रहा था घर में जो ड़ाए छठनी अकशटनी करने के बाद उसमें दी कर देखा शला जो और पूराई की है लगता तुमारी बनी दिवाल को काट दिया है उसे छटने की है अलकी हलकी है फिर इसके बाद तराइप मार दिया है तो पानी गया वह अंदर और घसक़ दिवाल उस समझ जब बच्चे दबा था उहां क्या कर रहे थे आप लोग वो बच्चा सो रहा था अंदर और उसकी मा जो है रोटी बना रही थी बाहर तो खा रही थी खाना और बच्चे खावा के अब लिटा जिया था कि आप पहले से नहीं समझ पाए हैं कि मतलब दिवाल को काट थे त्जह आप में रहा हुआइए यह क्या नाम हुआ थे वहां माक्त कितने उम्हारily नवक्रण आपके कर रह थे उस सब्रूर तरह कि आसर का इसमांग करते हैं इंग क्या करते हैं कि अब उप सहाय є कर्यों कहा है अधार राम उतार बारमा कहां से हैं आप लोग अतारा से ची बताईए क्या हुआ अगटना क्या हुए यह जब ने खोदा अथोई चाड दी है चाटे बाद अपनी दिवाल चला लिया चलाए के बाद जब तर आई हुई तो नीचे दिवाल खासकी सलकी यहां तब पूरा माक कौन माकन बना रहा था क्या नाम है उसका उसका का ना हुए दादु भाई तब की गटना है यह आज 8.30 बज़ रात निकल साम की है आज रात में जो हो कुछी तो मोके में कौन पहुंचे था महा पर कोई अधिकारी पहुंचा है गटना के बाद में अधिकारी पार्धान त पफाटवाल पहुंचा है अज कहां है अब लूग हमाएं मिट्टी में पोस्ट माटम के लिए आएं पोस्ट माटम करवा रहा है यहां क्या चाहते हैं आप लोग आपक के साहिए गरी बाद्मेट अगातन उसको कुछ गो बस्तफ कोना ही जरूरी है बेव अवलाद को हो ग